आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Which of the following invertebrates show sexual dimorphism? पूछा गया है कि कौन सा इनवर्टिब्रेट यहाँ पे sexual dimorphism शो करता है, यानी जिसका मतलब है कि डिफरेंट सेक्सेस जो है वो प्रेजेंट रहते हैं डिफरेंट इंडिविजुअल में, यानी यहाँ पे मेल जो है वो अलग होता है और फीमेल जो है वो अलग सेक्स प्रोड्यूस करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। तो फर्स्ट है एस्करिस। एस्करिस का बात करें तो एस्करिस जो है वो एस्चेलमिन्थिस में काउंट होते हैं और एस्चेलमिन्थिस फाइलम एक ऐसा है जहाँ पे इन लोगों में डिफरेंट सेक्सेस जो हैं वो प्रेजेंट रहते हैं, जैसे डिफरेंट मेल और फीमेल स्ट्रक्चर। इसलिए हम कह सकते हैं कि एस्करिस में ये sexual dimorphism बहुत ही बखूबी दिखाई देता है। और साथ ही जो एस्करिस होता है ये डिजीज को भी कॉज करते हैं और ये डिजीजेस जो हैं ये ह्यूमन के लिए बहुत ही ज़्यादा डेडली होता है। वहीं पे टीनिया का बात करें तो टीनिया जो है ये एक पैरासाइट होते हैं और यहाँ पे ऐसे जो टीनिया वॉर्म्स होते हैं इनमें सेम सेक्सेस जो हैं या फिर, अ, डिफरेंट सेक्सेस जो हैं वो सेम वॉर्म में ही पाया जाता है। वैसे स्टारफिश का बात करें तो यहाँ पे भी क्या होता है कि डाइमॉर्फिज्म डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में नहीं पाया जाता है, यानी सेम इंडिविजुअल में ही क्या होता है कि two type of sex present रहता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पे एकमात्र जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा यहाँ पे एस्करिस और उसी को हम यहाँ पे टिक कर देंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।